Hello friends, welcome to our channel next nine life और मैं हूं आपकी होस्ट प्रांशी राठौर। दर्शकों, जैसा कि आपको पता है कि इन दिनों टीवी एक्ट्रेस श्वेता तिवारी काफ़ी दिनों से अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में बनी हुई हैं। आपको बता दें कि हाल ही में श्वेता तिवारी की बेटी palak tiwari ने अपने सौतेले पिता अभिनव कोहली पर घरेलू उत्पीड़न के गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं इस मामले में पुलिस ने अभिनव कोहली को गिरफ्तार भी कर लिया था, लेकिन वो जल्द ही जमानत से बाहर आ गए। उन पर लगे आरोपों के बाद अभिनव को हर जगह विरोध का सामना करना पड़ा है। उनको इस सोशल मीडिया पर लोग काफ़ी बुरा भला कह रहे हैं, जिसकी वजह से अभिनव ने अब चुप्पी तोड़ दी है। आइए बताते हैं अभिनव ने क्या कहा है इस मामले में।
श्वेता तिवारी के पति अभिनव ने अपने एक इंटरव्यू में बताया है कि हमेशा एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। मैं बस एक ही बात कहूँगा कि सच ज़रूर सामने आएगा। खुद पर लगे ऐसे आरोपों और सोशल मीडिया पर हो रही बदनामी से अभिनव काफ़ी दुखी हैं। उनका कहना है कि ये बहुत दुखद है, लेकिन किसी भी शख्स को स्ट्रांग रहना चाहिए क्योंकि चीज़ें और भी बेहतर हो सकती हैं। इन आरोपों के बाद उन्हें बड़ा झटका लगा था। इतना ही नहीं, अभिनव ने कहा है कि अभी मैं हालात से रिकवर हो रहा हूं और अभी तक परेशान हूं। फिलहाल मुझे पूरी तरह से नॉर्मल होने में समय लगेगा। साथ ही उन्होंने बताया कि वो जेल से आने के बाद श्वेता तिवारी से भी मिले थे। हालांकि अभी तक इस मामले में श्वेता तिवारी की ओर से कोई रिएक्शन सामने नहीं आया है। वहीं इस मामले में बीते दिनों श्वेता तिवारी के एक्स हस्बैंड राजा चौधरी ने भी अपना बयान दिया था। राजा चौधरी ने कहा था कि बेटी के साथ अभिनव के ऐसे बर्ताव की वजह से वो काफ़ी गुस्से में हैं। इतना ही नहीं, राजा चौधरी ने कहा था कि वो एक मालिक की तरह मेरी बेटी को आदेश दे रहा था कि अंदर जाओ, यहाँ मत बैठो, और पलक को बहुत अनुचित तरीके से देख रहा था, जिसने मेरे खून को उबाल दिया है। अब देखना होगा कि खुद श्वेता तिवारी इस पूरे विवाद पर क्या प्रतिक्रियाएं देती हैं।
दर्शकों, ये तो था अभिनव कोहली का बयान। अब देखना होगा कि अभिनव कोहली के इस बयान पर श्वेता तिवारी और पलक का क्या रिएक्शन आता है। देखते हैं कि श्वेता तिवारी अपने पति के इस बयान पर क्या कहती हैं। फिलहाल हम लेते हैं विदा। बाकी की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next nine life से।